Hi everyone, welcome back to my channel So, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ कि हमें अपने लिप्स की केर किस तरह से करने है ताकि हमारे ब्लैक होचु के लिप्स फिर से पहले जैसे पिंक और सॉफ्ट हो जाए कभी-कभी हमारे होचों में बहुत जादा ड्राइनेस आजाती है जिससे हमारे लिप्स काफी जादा फटे हुए से लगने लगते है उसका कारण यह है कि हमारे होचों में पानी की कमी है सो पानी की कमी को दूर करने के लिए हमें डेली 10-12 ग्लास पानी जरूर से पीना चाहिए अब बारी आ जाती है होटों के स्क्रविंग की कि हमें किस तरह से अपने होटों को स्क्रब करना है सो होंटों को स्क्रब करने के लिए जब आप टूथ पेस्ट करते हो तो उसे करने के बाद सबसे लाश्ट में आपको उसी ब्रस को लेकर हलके हाथों से अपने होंटों को स्क्रब करना है होंटों की स्क्रविंग हो जाने के बाद हमें अपने होंटों को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है अब बारी आ जाती है होंटों को मोश्राइज करने की होंटों को मोश्राइज करने के लिए हमें बैसलीन या फिर लिप बांग को लेकर अपने होटों पर लगाकर हलके हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करने हैं ऐसा करने से हमारे लिप्स सॉफ्ट हो जाएंगे अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमें एक चम्मस दूर में एक पिंच हल्दे लेकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब हमें इस मिक्षव की एक पतली सिलिय लेकर अपने होटों पर लगा लेना है और इसे यूँ ही 15 मिनट तक अपने होटों पर लगाये रखना है हल्दी हमारे होटों के लिए काफी जादा अच्छी होती है 15 मिनट हो जाने के बाद हमें अपने हाथों को हलका सा गीला करके शल्कूलर मोशन में अपने होंटों की स्क्रबिंग करनी है होंटों की स्क्रबिंग हो जाने के बाद हमें अपने होंटों को अच्छी तरह से वास कर लेना है next step में हमें coconut oil को अपनी finger में लेकर अपने होंटों पर लगा लेना है इसे होंटों पर लगाने से हमारे होंटों की blackness भी दूर होती है और साथ ही हमारे होंट soft बनते है आप इन सारे steps को दिन रात कभी भी कर सकते हो लेकिन रात में करोगे तो वो आपके लिए best रहेगा बांकि आप इसे दिन में भी कर सकते हो आपको इन सारे steps को एक हफते तक continue follow करना है और उसके बाद इसे हफते में 2-3 दिन यूज़ करना है इसे एक हफते तक regular यूज़ करने के बाद आपको इसका result मिल जाएगा I hope कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को like करें और मेरे चैनल को subscribe करें और हाँ वेल आइकन को भी जरूर प्रिस कर दें थैंक यू